Hello and welcome everyone to Magnet Brains. My name is Sanidhya और मैं हूं आपका Economics faculty for class 12th। हम आ गए हैं एक और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ आप ही के लिए, जो आपके इंडियन इकोनॉमिक डेवलपमेंट के चैप्टर का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है। ना ही सिर्फ इस चैप्टर के या इस किताब के एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, बट हमारे इंडियन इकोनॉमी के लिए भी ये काफी गेम चेंजर रहा है या बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट रहा है हमारी इवन इकोनॉमी के लिए भी। तो अगर Economics पढ़ रहे हैं और अगर इंडस्ट्रीज के बारे में बात कर रहे हैं तो बहुत ज्यादा जरूरी है इकोनॉमी के अंदर इंडस्ट्रीज का होना और Industrial Development का होना बहुत जरूरी है। जैसे जैसे इंडस्ट्री ग्रो करती जाती है हमारी इकोनॉमी की कैपेसिटी और ग्रोथ भी होती जाती है। ऐसी कई सारी चीजें अपन पढ़ने वाले हैं इस चैप्टर के अंदर और इस वीडियो के अंदर, जो कि हम 1950s to 1990 के बीच के Industrial Development के बारे में पढ़ेंगे और समझेंगे। हमने इससे पहले वाली वीडियो के अंदर देखा था कि कैसे एग्रीकल्चर हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, हमने क्या-क्या चेंजेस लेके आया, क्या ग्रीन रेवोल्यूशन ने क्या इंपैक्ट डाला, इकोनॉमिस्ट जो फेवर थे सब्सिडीज के, जो फेवर नहीं थे सब्सिडीज के, ऐसी कई सारी चीजों को हमने उस वाली वीडियो में पढ़ा और समझा। पर क्या एग्रीकल्चर से ही पूरा देश चलाया जा सकता है? Absolutely not. We need industries to actually work upon, and हमारे देश को चलाने के लिए इंडस्ट्रीज का होना भी बहुत ज्यादा जरूरी और कीमती है। चलिएगा जरा देखते हैं इस वीडियो के अंदर कि क्या-क्या चीजें समझने वाले हैं। Also if you want to watch ऐसे और सिमिलर वीडियोस तो आप Magnet Brains के यूट्यूब चैनल पर जाकर या उसकी वेबसाइट पर जाके सारी की सारी वीडियोस के जी वन से लेकर ट्वेल्थ तक की देख सकते हो, ऑल फॉर फ्री, एकदम निःशुल्क, एक भी पैसा इसका आपको नहीं लगेगा। ऑल्सो आप किसी एमपी बोर्ड से हो, बिहार बोर्ड से हो, यूपी बोर्ड से हो, CBSE बोर्ड से हो, डजेंट मैटर, आपके लिए सारी की सारी वीडियोस अवेलेबल है, all for free. Even you will get the notes, पर उसका जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, वहां से जाके आप नोट्स को भी अवेल कर सकते हैं। चलिए गाइस, ज्यादा वेट नहीं करवाते और चलते हैं इस पूरे वीडियो के अंदर, इस टॉपिक के अंदर। सबसे पहले indian economy 1950s to 1990 के बीच में Industrial Development की बात करती है। अच्छा, ये Industrial Development क्या है? What is industrial development and what do you understand by industrial development? Let's see. चलो जी, सबसे पहले Industrial Development का मतलब क्या है, इंडस्ट्री का मतलब क्या है? इंडस्ट्री का मतलब है इंडस्ट्री प्रोवाइड्स एम्प्लॉयमेंट।
क्यों जरूरी है Industrial Development? इंडस्ट्री जो कि आपके लिए कोई मैन्युफैक्चर करे, कोई आपको ऐसी प्रोसेस करे जिससे कि आप किसी एक रॉ मटेरियल को ट्रांसफॉर्म कर सको किसी और दूसरे प्रोडक्ट के अंदर, maybe semi finished, maybe finished good, किसी भी ऐसी चीज को आप जहां पे आ, कर सको। Industry comprises of lot of companies, lot of factories, lot of industries where सब अलग-अलग पर्सपेक्टिव के लिए काम करते हैं। एग्जाम्पल्स जैसे ऑयल की इंडस्ट्री होती है, कोल की इंडस्ट्री होती है, मोबाइल इंडस्ट्री होती है, ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री होती है, एजुकेशन इंडस्ट्री होती है, मतलब ऐसी कई सारी चीजें, ठीक है। इसको डेवलप करने का पर्पस क्या है? पहली बात तो ये जॉब बढ़ा कर देता है। Industry provides employment. बेटा जितना ज्यादा व्यापार बढ़ेगा उतनी ज्यादा नौकरी भी बढ़ेगी, यस और no? Which is more stable than the employment of agriculture. अच्छा, इंडस्ट्री का जो एम्प्लॉयमेंट होता है ना वो ज्यादा स्टेबल होता है किससे? आ, किसानी के या फिर एग्रीकल्चर एम्प्लॉयमेंट से। अगर मान लीजिए फसल नहीं उगी तो क्या करोगे, फसल खराब हो गई तो क्या करोगे? तो एग्रीकल्चर का जो एम्प्लॉयमेंट होता है उससे कई गुना सेफर कौन सा होता है हमारा Industrial Development, ठीक है। सबसे बड़ी तो बात ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो गई। दूसरी चीज, इंडस्ट्रियलाइजेशन क्या प्रमोट करता है बेटा? मॉडर्नाइजेशन को प्रमोट करता है। मॉडर्नाइजेशन मतलब क्या? इंडस्ट्रीज अपने प्रिमिटिव मेथड्स को कंटिन्यू नहीं करना चाहती, वो चाहती है कि हम अप टू डेट रहें, टॉप नॉच रहे और हमारा काम भी एकदम पिन परफेक्ट हो, ठीक है। अब सर ऐसा कैसे हो पाएगा? मॉडर्न मेथड्स को चूज करो, मॉडर्न मशीनरीज को चूज करो और ऐसे कई सारे स्टेप्स लेकर आप जो है इंडस्ट्रियलाइजेशन कर सकते हो, मॉडर्नाइज कर सकते हो अपनी काम करने के तरीके को और अपने प्रोडक्ट्स के मैन्युफैक्चरिंग को। एंड ओवरऑल प्रॉस्पेरिटी। और इंडस्ट्रियलाइजेशन का मतलब होता है कि इंडस्ट्री को प्रमोट करना, इंडस्ट्रीज को और आगे बढ़ाना कि जिससे और इंडस्ट्रीज खुले और व्यापार बने और लोग मैन्युफैक्चर करें, जिससे कि देश जो है अच्छा खासा ग्रो कर सके। एक इंसान के अच्छे काम करने से देश चल पाएगा क्या? ऑब्वियसली नहीं, सबको करना पड़ेगा, right. Due to this reason five year plan started a lot on the industrial development. इस चीज के वजह से Industrial Development के अंदर कई सारे फाइव ईयर प्लान्स भी बनाए गए, कई सारे फाइव ईयर प्लान्स भी बनाए गए। किस चीज के वजह से? इस आइडियोलॉजी के वजह से। इस आइडियोलॉजी की वजह से there were a lot of five year plans जो कि प्रमोट करते हैं इंडस्ट्री के डेवलपमेंट को। आइएगा जरा बात करते हैं रोल क्या है, role of public sector in industrial development. There was need for a leading role of public sector due to following reasons. अच्छा, पब्लिक सेक्टर मतलब सरकार की बहुत जरूरत थी हमें, एक लीडिंग सरकार के सेक्टर की बहुत ज्यादा जरूरत थी उस टाइम पे 1950s to 1990s के बीच में जब देश के पास बहुत स्थिति जो थी खराब थी। और किस वजह से थी जरूरत? सबसे पहले देखो कि प्राइवेट सेक्टर के पास भैया पहली बात तो इतना पैसा है नहीं, शॉर्टेज ऑफ कैपिटल, वो इतना पैसा लगा ही नहीं सकते क्योंकि पैसा ही नहीं था, इकोनॉमी में पैसा ही नहीं था, तो लगाओगे कैसे? ठीक है, तो शॉर्टेज ऑफ कैपिटल, सरकार को बीच में इसलिए आना पड़ेगा क्योंकि सरकार के पास कम से कम फंड्स तो हैं पैसा लगाने के लिए। इंसान के पास आइडिया हो, इंसान के पास मेहनत करने का जज्बा हो, इंसान के पास सब कुछ हो, लेकिन अगर पैसा ही नहीं है या पैसा मिल ही नहीं पा रहा है तो कैसे काम करेगा? हाँ या ना? तो भैया प्राइवेट सेक्टर के पास पैसा नहीं था लगाने के लिए, उस टाइम इकोनॉमी में पैसा ही नहीं था हमारे पास, इतने सालों तक लुट के गए हैं हम लोग, तो बचा क्या फिर? तो शॉर्टेज ऑफ कैपिटल, कैपिटल की शॉर्टेज की बात करो with private sector, lack of incentive for private sector, lack of incentive for private sector, private sector के लैक ऑफ इंसेंटिव्स कि भैया कोई भी इंसेंटिव नहीं हो पा रहा है प्राइवेट सेक्टर की वजह से, कि मतलब कोई बढ़त नहीं हो पा रही है क्योंकि पैसा नहीं है, बहुत सारी प्रॉब्लम्स हैं। उस टाइम पे बिजनेस व्यापार इतना ज्यादा नहीं था, मतलब देखा जाए तो कमर्शियलाइज्ड बिजनेस बहुत स्ट्रगल कर रहा था, उतना डेवलप्ड नहीं था, तो कोई बेनिफिट्स उससे नहीं हो पा रहे थे। Objectives of social welfare also बेटा कि जब सब लोग इतने बुरी स्थिति से निकल रहे हों, गुजर रहे हों, तो एक बिजनेस जो है प्रॉफिट कमाने के बारे में सोलली नहीं सोच सकता। 1950s में जहां लोगों के पास खाने के लिए पैसा नहीं है, वहां पे आप हीरे भी बेचोगे लाखों रुपए के तो क्या फर्क पड़ता है उस बात का? खरीदने के लिए उनके पास बेसिक चीज के लिए पैसा नहीं है। तो आप भैया सोशल वेलफेयर के हिसाब से भी सोचो, तो सरकार का होना इसलिए जरूरी था। प्राइवेट सेक्टर सोशल वेलफेयर के बारे में इतना नहीं सोचता है until and unless he is bounded to, जैसे कि सीएसआर बोलते हैं जिसको, कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी। आप अगर एक पब्लिक कंपनी हो तो आपको मैंडेटरी मैंडेटरी करना ही पड़ता है, आपको सीएसआर कमेटी बनानी पड़ती है जो कि कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी करती रहे, ठीक है। इसलिए बहुत सारी बड़ी-बड़ी कंपनीज को आपने देखा होगा, ये जो अपने एनजीओज, आपके अलग-अलग टाइप के एक्टिविटीज या फिर प्लांटिंग या ऑर्फनेज में बच्चों को पढ़ाना या मतलब फैसिलिटीज प्रोवाइड कराना, ऐसे करती रहती है for a reason, because social welfare के लिए करना पड़ता है। तीसरी चीज, as a result the state had complete control over those industry that were vital for the economy. अच्छा, अब इन्होंने क्या किया, इन्होंने ये बोला कि यार भैया प्रॉब्लम इतनी आ रही है, प्राइवेट सेक्टर के पास ना पैसा है ना वो ढंग से काम कर पा रहे हैं, उनकी लिमिटेशंस की वजह से वेलफेयर की जरूरत है। तो सरकार ने एक इनिशिएटिव लिया कि मैं कुछ बिजनेस जो है जो कि देश को, देश की इकोनॉमी को संभालने के लिए इन वाले बिजनेस को तो करना ही पड़ेगा। मतलब जो प्रोमिनेंट बिजनेस या इंडस्ट्री है जहां पे अगर सरकार का इन्वॉल्वमेंट ना हो तो इकोनॉमी गिर भी सकती है बहुत गंदी तरीके से, ये कभी उठ ही ना पाए।
तो ऐसी इंडस्ट्री में बोला कि भैया सरकार उतरती है, सरकार काम करेगी, बाकी के जो बचे इंडस्ट्री है उसमें प्राइवेट सेक्टर काम कर सकता है। इसलिए फॉर अ रीजन मैं ये भी बोलता हूं दैट नाइनटीन, uh, नाइनटीन फोर्टी सेवन के बाद हम मेजरली सोशलिस्ट इकोनॉमी थे। कैसे थे हम? Majorly socialist economy, because major part was restricted for the government only. और बाहर की किताबों में भी ऐसा ही लिखा है। वो तो 1991 के बाद you can say we are totally mixed economy, पर उसके अलावा majorly we were considered as a socialist economy. Majorly socialist economy और सोशलिस्ट इकोनॉमी में फर्क है कि बहुत हद तक सोशलिस्ट इकोनॉमी थी और सोशलिस्ट इकोनॉमी है, दोनों में फर्क होता है, राइट। तो हम लोग बहुत हद तक सोशलिस्ट इकोनॉमी थे। चलिएगा जरा देखिएगा, इंडस्ट्रियल पॉलिसी रेवोल्यूशन आया 1956 के अंदर। इसके अंदर क्या बातें हुई जरा देखिएगा। Industry policy is a comprehensive package. Industrial policy जो है वो एक कॉम्प्रिहेंसिव पैकेज है of policy measures, policy measure का which covers various issues connected with different industrial enterprises. Different entrepreneurial prices के लिए, डिफरेंट इंडस्ट्रियल एंटरप्राइजेस के लिए कंट्री के अंदर अलग-अलग इश्यूज थे, अलग-अलग कवरेज दे रखी थी इन लोगों ने, ठीक है। On 30th April 1956, a second industrial revolution, uh, policy revolution, resolution, not revolution, resolution was adopted in India. देखो सबसे पहले क्या बोला, industrial policy is a comprehensive package. Industrial policy एक कॉम्प्रिहेंसिव पैकेज है of policy measures which cover various issues connected with different industrial enterprise in the country. बेटा इंडस्ट्रीज कई प्रकार की होती हैं और इसके अंदर इन्होंने अलग-अलग प्रकार की तरह से अलग-अलग इंडस्ट्री में अलग-अलग पॉलिसीज बनती हैं, तो उसके हिसाब से इन्होंने जो है एक स्टेप लिया इंडस्ट्रियल पॉलिसी रेजोल्यूशन 1956 के अंदर। पर 30 अप्रैल 1956 को एक सेकेंड इंडस्ट्रियल रेजोल्यूशन आया और अडॉप्ट किया गया भारत के द्वारा, और वो क्या था, classification of industries as per IPR, ठीक है, 1956। अब जरा देखिएगा, सबसे पहले शेड्यूल ए, शेड्यूल ए क्या बोलता है, comprises of industries exclusive owned by the state. क्या बोल रहा है ये, बोल रहा है कि कंप्राइजेस ऑफ इंडस्ट्रीज, ये ऐसी इंडस्ट्रीज हैं जो कि exclusive, exclusively owned by state. State मतलब क्या, सरकार द्वारा ही ये खरीदी जा सकती है। ये शेड्यूल ए टाइप की कैटेगरी बनाई गई इंडस्ट्री की, कि ये वाली इंडस्ट्री तो सिर्फ सरकार ही कर सकती है, उसके अलावा और कोई नहीं कर सकता।
शेड्यूल बी, इसके अंदर कुछ 12 इंडस्ट्रीज थी, इसके अंदर कुछ 12 इंडस्ट्रीज थी which would be progressively state, जो कि प्रोग्रेसिवली स्टेट था। मतलब कि आप बोल सकते हो कि इसके अंदर ना प्राइवेट सेक्टर जो है थोड़ा बहुत जो है अपना सप्लाई अप्लाई कर रहा है, लेकिन काम पूरा किसका है, पूरा का पूरा जो है हमारा सरकार का ही काम है। और third, comprises of remaining industry, ऐसी इंडस्ट्री जो कि बच गई हो उसमें प्राइवेट सेक्टर काम कर सकता है। मतलब इंपॉर्टेंट वाले इनने ले लिए और बाकी जो बचे वो किसको दे दिए, प्राइवेट सेक्टर को दे दिए, क्योंकि इनके पास पैसा ही नहीं है। हाँ या ना, चलाएँगे कैसे बिजनेस को, इंडस्ट्री को, ठीक है। चलो जी नेक्स्ट पॉइंट देखिएगा। The industries were reclassified into three categories. तीन कैटेगरी में इसको रिक्लासिफाई किया गया, शेड्यूल बी, शेड्यूल सी और शेड्यूल ए। शेड्यूल ए के अंदर क्या बोला गया, बाय द स्टेट 17 इंडस्ट्रीज को इंक्लूड किया गया, एक्सक्लूसिवली 17 इंडस्ट्रीज को इंक्लूड किया गया, जैसे कि आर्म्स, आर्मी जो होता है, एम्यूनेशन, एटॉमिक एनर्जी, ये आप किसी और को बनाने के लिए नहीं दोगे क्योंकि ये नेशनल सिक्योरिटी का, नेशनल सिक्योरिटी की बात आ जाती है यहाँ पे, नेशनल सिक्योरिटी की बात आ जाती है, एटॉमिक एनर्जी, एम्यूनेशन है ना, आर्म्स, ये सब जो है ना बेटा क्या है, ये सब, ये सब आपके एक तरह का क्या है, एक्सक्लूसिव इंडस्ट्री जो कि सिर्फ सरकार के लिए रखी गई थी। फिर आता है शेड्यूल बी। शेड्यूल बी का मतलब है 12 industries were placed which would be progressively state owned. 12 industry place करी गई थी, 12 industries were placed, 12 industries were placed which would be progressively state owned, जो कि प्रोग्रेसिवली स्टेट द्वारा ओन की गई थी। The state would take the initiative, state क्या करेगा बेटा, इनिशिएटिव लेगा, वो take the initiative of setting up of industries. State क्या करेगा, इनिशिएटिव लेगा इंडस्ट्रीज को सेट करने के लिए, and private sector will supplement efforts of the state. और आपका प्राइवेट सेक्टर क्या करेगा, उनकी हेल्प करेगा, जो सरकार ने स्टेप्स लिए होंगे उनके रिगार्डिंग उसकी हेल्प करेगा उसको आगे ग्रो करने में। मतलब यहाँ पे प्राइवेट सेक्टर भी अपना कुछ ना कुछ योगदान दे रहा है सेटअप करने के लिए, ठीक है। और लास्ट जो आता है शेड्यूल सी, शेड्यूल सी का मतलब है remaining industries which were to be in the private sector. जो भी बचा हुआ है, अब जो भी बचा हुआ है वो भाई साहब शेड्यूल सी के अंदर जाएगा। जो भी बचा हुआ है, जितना भी बचा हुआ है वो शेड्यूल सी के अंदर जाएगा। मतलब शेड्यूल ए के अंदर वो 17 इंडस्ट्री जो कि सरकार द्वारा ओन की जाएँगी, जैसे कि मिनरल्स हो गए, जैसे कि आपके ये एटॉमिक एनर्जी हो गया, एम्यूनेशन हो गया, आर्मरी हो गया। उसके बाद जो 12 इंडस्ट्री है उसमें सेटअप सरकार करेगी, चलाने में मदद आपके प्राइवेट सेक्टर करेंगे। और शेड्यूल सी के अंदर कि अब जो भी बच जाए ये 12 और ये 17 मिला के वो सारा प्राइवेट सेक्टर कर सकता है। तो मतलब आपने मेजर मेजर चीजें तो निकाली दी, तो बचा क्या? छोटी मोटी चीजें, हाँ या ना? छोटी मोटी चीजें बची, यस और नो। और इन्हीं छोटी मोटी चीजों के लिए आ, आपको कोई भी जगह पे जाओगे तो आपको लाइसेंस वगैरह लेना पड़ता है। क्या लेना पड़ता है बेटा? लाइसेंस लेना पड़ता है। जैसे हर एक चीज के लिए लाइसेंस लगता है, ड्राइविंग लाइसेंस लगता है, यस और नो, हाँ या ना? और लिकर का लाइसेंस लगता है, you know, हाँ या ना? कोई भी अगर आपको टबैको प्रोडक्ट अगर उगाना है तो उसका लाइसेंस लगता है, हाँ या ना? तो बेटा लाइसेंस जो है ना इंडस्ट्रीज में लगता है। आपको टबैको उगाना हो, आपको जो है बेसिकली लिकर का लाइसेंस लेना हो, आपको जो है ऐसे कई सारे केमिकल बनाना हो तो केमिकल का लाइसेंस लेना होगा, तो फार्मा के जो लाइसेंसेस होते हैं वो लेना पड़ेगा। तो ऐसी कई सारी चीजें हैं जो कि हमारे लिए काफी मायना करती हैं। Industrial licensing, an industrial licence is a written permission. ये क्या है बेटा? एक ये रिटन परमिशन है फ्रॉम दी गवर्नमेंट, गवर्नमेंट से एक रिटन परमिशन है to an industrial unit, to an industrial unit to manufacture goods, goods को मैन्युफैक्चर करने के लिए एक इंडस्ट्रियल यूनिट है to manufacture goods. The um, the industrial the industries development and regulation act, जो इंडस्ट्री है, the industries development and regulation act 1956 empowered the government. Government को क्या किया भैया इनने? एम्पावर किया टू इशू लाइसेंस फॉर, जिससे कि वो अपना लाइसेंस इशू कर सके, to issue licence for setting up of new industries, नई इंडस्ट्रीज को सेटअप uh, करो, एक्सपेंशन ऑफ एग्जिस्टिंग वन, और जो ऑलरेडी उनको एक्सपैंड करो, और डाइवर्सिफाई द प्रोडक्ट. एक कंपनी में अगर दो प्रोडक्ट बनते तो उनको बोलो पाँच या दस प्रोडक्ट बनाए, उससे होगा क्या बेटा, आप जो है ढेर सारा काम कर सकते हैं। अच्छा, the point is industrial licensing का पर्पस पहले होता था रिस्ट्रिक्ट करना, कि जिससे कि सरकार जो है ज्यादा से ज्यादा बिजनेस करे, प्राइवेट सेक्टर कम कर पाए। पर इंडस्ट्रियल लाइसेंसिंग जो है आपको अथॉरिटी देता था कोई भी चीज को लीगली एग्जीक्यूट करने की, है ना। तो इसीलिए इंडस्ट्रियल लाइसेंसिंग वगैरह भी आपके पास लाया गया। ऑल्सो इसका पर्पस क्या था कि भैया नई इंडस्ट्री सेटअप हो, एक्सपैंड हो, जिससे कि लाइसेंस भी होता हो कि पता हो कि भैया कितना एक्सपैंड कर सकते हैं, और प्रोडक्ट का डाइवर्सिफाई कर दो, बहुत सारे प्रोडक्ट बनाओ। दस में दो में से कोई प्रोडक्ट लेकर जाएगा कस्टमर, उसके चांस कम होते हैं, लेकिन दस में से कोई भी एक प्रोडक्ट ना लेके जाए मुश्किल होता है थोड़ा, तो ऐसा भी किया जाता है। तो diversification of the products, clear, समझ आया? अब बेटा आता है अपने लिए small industries, small scale industries.
तो ये स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज क्या है जरा देखते हैं, समझते हैं और देखते हैं इसके अंदर ही क्या बातें चल रही हैं। चलेगा। In 1955 the village and small scale industry committee Curve Committee recognized the possibility of using small scale industry to promote rural development. अच्छा देखो ना, हमें गांव खेड़े में बड़ी-बड़ी कंपनीज ही नहीं बनानी है, बड़ी-बड़ी कंपनीज ही नहीं बनानी हमें गांव खेड़े के अंदर। हमें गांव खेड़े के अंदर सिर्फ बड़ी-बड़ी कंपनीज ही नहीं बनानी है। हमारा पर्सपेक्टिव ये भी है कि हम जो है छोटी-छोटी, अ, डेवलपमेंट करके, छोटी-छोटी इंडस्ट्रीज बना के, आस पड़ोस के लोगों की सहायता लेकर, उनको एम्प्लॉयमेंट देकर, उनसे रॉ मटेरियल लेकर हम जो है एक अपना ही खुद का इंडस्ट्री सेटअप कर सके। उससे फायदे क्या है? आपकी डिपेंडेंसी किसी पे नहीं होती है, उल्टा लोग आप पे डिपेंडेंट रहते हैं। कोई और व्यक्ति आपके यहाँ पे क्या आएगा, वेज लेने आएगा, कोई दिहाड़ी करने आएगा, कोई सैलरी लेने आएगा, यस और नो। तो स्मॉल स्केल इंडस्ट्री जो है ना, सबसे बढ़िया थॉट के हिसाब से प्रेजेंट किया गया Industrial Development के अंदर कि यार किसी इंसान के पास ज्यादा पैसा नहीं है, कम पैसा है, लेकिन इंडस्ट्री खोलना चाहता है तो क्या बुराई है, उसको छोटे सेगमेंट की इंडस्ट्री दे दो। हर बार करोड़ों रुपए नहीं लगाने ना हमें, अगर थोड़े से में काम हो जाए तो थोड़े से में लगा दो। हर बार 10 करोड़, 100 करोड़, 200 करोड़, 300 करोड़ थोड़ी लगाने हैं भैया जेब से। हम चाह रहे हैं कि थोड़ा भी लगाओ लेकिन एक इंडस्ट्री सेटअप हो जाए, भले ही कम कमा लेंगे लेकिन सेटअप तो हो। तो यही चीज की हमारे पे यहाँ पे बात हो रही है कि रूरल एरिया में बड़ी-बड़ी कंपनी खोलने से कोई फायदा होगा नहीं, क्योंकि आस पड़ोस के लोगों को तो तुम एम्प्लॉयमेंट वैसे भी दोगे नहीं। क्यों? बड़ी इंडस्ट्री है, थोड़े से नॉलेजेबल लोग चाहिए, और रूरल एरिया में बेटा लिटरेसी रेट वैसे ही डाउन होता है, तो आप नॉलेजेबल आदमी कहां से लेके आओगे, हाँ या ना? तो small scale industry is sound to be a very good option for those जो कि व्यापार करना चाहे, कोई इंडस्ट्री डेवलप करना चाहे, तो वो बिल्कुल कर सकते हैं। ठीक है। A small scale industry is defined with reference to maximum investment. It refers to the maximum investment and allowed on the assets of unit, and allowed, allowed on the assets of a unit. Small scale industry जो है कैसे क्लासिफाई करोगे, तो उसकी एक लिमिट दी गई है। This limit has changed from 5 lakh rupees, 5 lakh रुपए 1950 के अंदर से to be present to the present 1 crore. पहले 5 लाख तक का कोई भी इन्वेस्टमेंट या चेंज होगा तो उसे हम स्मॉल स्केल इंडस्ट्री का पार्ट बोलते थे, but now we have change the limit to 1 crore. 1 crore तक जो है हमने चीजें चेंज कर दी हैं, 1 करोड़ तक जो है हमने चीजें चेंज कर दी हैं। Important points about small scale industry. Small scale industry के, अ, इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है? सबसे पहला कि भैया वेल्थ को जनरेट करता है और एम्प्लॉयमेंट बढ़ाता है।
एम्प्लॉयमेंट बढ़ाता है। एम्प्लॉयमेंट कैसे बढ़ाएगा भैया? देखो ना, कोई भी इंडस्ट्री जैसी कोई चीज खोलेगा तो उसके पास नौकरी मांगने सब लोग चले जाते हैं, तो एम्प्लॉयमेंट जनरेट हो रही है। Need for protection from big firms. Big firms क्या है बेटा? आपके छोटे-छोटे फर्म्स को या छोटी-छोटी इंडस्ट्रीज को वो ओवर शैडो करने की कोशिश करते हैं, या फिर, अ, उनको कोई बेनिफिट ना हो तो ऐसी पॉलिटिक्स भी खेलते हैं। Need for protection from big firms, जब तक बिग फर्म्स अपनी, अ, ऐसे काम ना करे तो हमारे मार्केट में ग्रोथ देखी जा सकती है, लेकिन एनीवन, एनीवन, तो भैया ये क्या बोल रहे हैं कि बिग फर्म से आप बचा के रखो, बिग फर्म से आप बचा के रखो हमारी स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज को, क्योंकि वो ऑब्वियसली इफेक्ट हो सकती है। बिग फर्म्स के पास पैसा ज्यादा है, अप्रोच ज्यादा है और पकड़ भी ज्यादा है, तो किसी भी एस्पेक्ट से वो किसी भी स्मॉल स्केल इंडस्ट्री को क्या कर सकते हैं बेटा, एकदम बर्बाद कर सकते हैं। Various steps there taken by the government, government के द्वारा कुछ वेरियस स्टेप्स देखे गए फॉर देयर ग्रोथ, उनकी ग्रोथ के लिए, उनकी ग्रोथ के लिए। Need for protection from big firm, क्या बोला? Various steps were taken by the government, government द्वारा बहुत सारे जो है आपने स्टेप्स लिए फॉर देयर ग्रोथ और ग्रोथ के, ग्रोथ करने के लिए। रिजर्वेशन ऑफ प्रोडक्ट्स, प्रोडक्ट्स का रिजर्वेशन करो, है ना, कि भैया स्मॉल स्केल इंडस्ट्री जो है खूब सारा चीजें बना सकती है, बहुत सारी हो तो, तो उसको एक रिजर्व करो, एक, एक जगह प्रोटेक्ट करो जिससे कि वो खराब ना हो। Various commissions were granted, various अलग-अलग कमीशन जो है ना वो आपको ग्रांट करी जाएगी, जैसे कि कोई भी आपको बेनिफिट करना हो स्मॉल स्केल इंडस्ट्री को और प्रमोट करने के लिए कुछ सरकार अपनी तरफ से लीनियंसी दे दे, छूट दे दे, तो भैया उस चीज के वजह से भी आप क्या बोल सकते हो, वेरियस कमीशंस वर ग्रांटेड। बेटा ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे हमारे स्मॉल स्केल इंडस्ट्री के। और ऐसे ही अमेजिंग वीडियोस देखने के लिए आप Magnet Brains चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, जहां पे आपको सारी की सारी वीडियोस मिलती है ऑल फॉर फ्री। तो भैया के जी वन से लेकर ट्वेल्थ तक की CBSE English medium, spoken English, CUET, NTSE, olympiad, CBSE Hindi medium के लिए अपने पास अलग से हिंदी मीडियम का चैनल भी है, तो उस पर जाके भी आप देख सकते हो। Bihar board, MP board, UP board, ये सारे बोर्ड्स की वीडियोस भी यहाँ पे आपको मिल जाएंगी Magnet Brains की वेबसाइट और उसके यूट्यूब चैनल पे। फिर भले क्यों ना कोई लैपटॉप, आईपैड या फिर आईफोन ही, मतलब कोई भी फोन या आपके पास टैबलेट क्यों ना हो। ऑल्सो ये सारी वीडियोस आपको निःशुल्क है, एकदम free. You don't have to give any single rupee for these videos. Also हमने जो है नोट्स बनाए हैं, जो E-Notes और ई बुक्स हमारे द्वारा बनी गई है, वो आपको हेल्प करती है 95+ प्लस परसेंट लाने में।
ऑल्सो 95 प्लस परसेंट के बाद हमारे साथ जो हेल्प करती है हमें वो 100 आउट ऑफ 100 लाने में, क्योंकि हमारी द्वारा बनाई गई है, वो हमने ही बनाया और हमसे मार्जिन ऑफ एरर की आप एक्सपेक्टेशन ना के बराबर या नील से नील कर सकते हैं। ठीक है, तो भैया आप जाके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके इन नोट्स को अवेल बिल्कुल कर सकते हैं। ठीक है बेटा, ऑल्सो आप जो है हमें दूसरे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर भी फॉलो कर सकते हैं, जो कि है YouTube, Facebook, Instagram, Twitter and Telegram पर भी। I hope you guys like the video. Thank you so much.